दत तेरी की यार फिर से लेड़ चलीगी एद सर पे आये वापड़ा वालों ने भी तमाशा बनाया हुआ है एद की वज़े से बहुत अकड दिखा रहा था न ये दर्जी अब देखता हूँ हमारे सूट कैसे नहीं लेता उस्ताद प्लैन है क्या तू बस देखता जा अब ये दर्जी हमें पैसे भी देगा और हमारे सूट भी सिल के देगा अरे वाँ उस्ताद केले उस्ताद तेरा उज़ार बहुत काम आया मेरे उज़ार से किसी की जेब काट के तो नहीं आ रहे अरे नहीं उस्ताद एक बंदा बहुत अकड दिखा रहा था उसी की अकड काट के आ रहे है शुक्रिया उस्ताद बिजली नहीं गई बिजली नहीं गई तो मिशीने तेरे बाब ने बंद की है उस्ताद ये देख बलव जल रहा है है बला भी चल रहा है पंखा भी चल रहा है अगर भिजली नहीं गई तो मिशीने किस तरह बंद हो गी है उस्ताद कोई मसला आगया होगा अलक्टिशन को काल कर लो अब यह करता हूँ यह देखो भाई साब तीनों के तीनों कारीगार निकम में बैठे हैं लेगन हमारे कपड़े नहीं सिलाई करके दे रहे भाई फिर से आगयो मैंने आपको कहा है ईद का रश है मेरे पस टैम नहीं है हमें कहते हो ईद का राश्य कपड़ों की जगा नहीं है और तीनों कारीगर मशीने बंद करके बैठे हैं ओ भाई हमारी मशीनों में मसला आ गया इसलिए निकमें बैठे हैं तुम जाओ किसी ओ दर्जी के पास हमारे पास टैम नहीं है हलो अब क्या होगा तुटेंशण ना ले मैं हूँ ना अरे भाई मशीनों में मसला आगय है तो मैं चक कर देता हूँ मैं ये काम जानता हूँ नहीं पहई हमारे अपना और कर साव emergency है हेलो की दरा यार तुँ यार मेरी मैशीनो का मसला बनेंगे है, जल्दी यार मशीने सेट कर मेरी क्या? दो गंडे बात? यार इद कर रहाई, शैयाँ तू दो गंडे बात आएगा तो कितना नुक्सान हो जईगा मेरा कभी न दो गंडे का कह गाय रहा है उपर से काल भी बंद कर दी मेरी ठीक है भई खुदा आफिस बैठे रहो दो घंटे अलेक्टरिशन की इंतजार में रुको भई रुको तुम अलेक्टरिशन का काम जानते हो ना काम तो सारा जानता हूं लेकिन तुमने हमारी कौन सी कदर की है चलो भई चलो अरे रे भई बात तो सुनो मेरा अलेक्षिन दो गंटे लेटा है दो गंटे मेरा बहुत नुकसान हो जाएगा तुम मेरी मशीने बना दो मैं तुम्हारे सूट सी देता हूँ अभी थोड़ी देर पहले जब तुझे ये दो सूट देने आये थे याद है तुने क्या कहा था असलाम लेकुम भाई जान वालेकुम सलाम भाई साब ये हम दो भाईयों के सूट सिलने आएं आएं हमारी नाप तो ले ले लें भाई 20 रोजे गुजर चुके हैं अब तक कौमे में थे क्या पूरा रमजान सोते रहते हैं आखरी दिनों में मूँ उठा के आ जाते हैं नहीं हमारे पास टैम सूट उठाओ निकलो यहां से भाई साब मानतों हम लेट हो गएं उठा यार महरबानी करें इस टैम हमें कोई भी निसलाई करके देगा आफसल देगा जाओ भई तेरे दिमाग में बाद भी बैठ दी नहीं है मेरे पास टैम रच देख मेरे पास भूला नहीं हूँ वो बेश दी चल भई अरे भई माफी चाता हूँ हमारी मिशीने बना दो हमारी रोज़ी रोटी का मसला है पलीज अच्छा ठीक है बना देता हूं पलास मंगवाओ जिजी भई छोटे पलास है भई मशीने सट कर देता है ठीक है आप इदर आ जो मैं चे उस्ताद हमारा लेवल का लेक्ट्रीशन है तुमारी मशीने अभी ठीक कर देगा मैं भी चोटी का दर्जी हूँ तुमारे कपड़े हाई कलास के सी हूँगा बस बटन वी आई पी लगाई हो कोई ज्यादा मसला तो नहीं है अरे नहीं नहीं भाई बस ये में तार कटी हुई थी मैंने इसको रपेयर कर दिया है अब आके ज़रा चेक करो मशीने चलती हैं के नहीं अरे वाँ भाई मशीने तो चल रही हैं आपकी बड़ी मेरबनी लेकिन तार तो हम नहीं लाए थे ये कट कैसे गई अरे भई तुम मेरा उजार ले गए थे नहीं जाने कौन सी तारें काटी हैं ये काम नहीं कर रहा ये देखो अच्छा कमीने ये सारा प्लैन तेरा था उस्ताद ये तेरा ही प्लैन था और तो अकेले खुगत मैं तो चला हुआ तो ये बताता हूँ तो नहीं किसके साथ पंगा लिया है